हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए बहुत ही ज़्यादा मशहूर महाराष्ट्र की खड़े मसाले के मटन हांडी की रेसिपी, जिसे हम बनाएँगे बेसिक से दो से तीन इंग्रेडिएंट्स से और बिना वाटर के बहुत ही ज़बरदस्त ये हांडी बनकर रेडी हो रही है। देखकर ही आपको लग रहा होगा कितनी जो है तो टेस्टी ये हांडी बनकर रेडी हुई है। बहुत ही परफेक्ट मेजरमेंट, परफेक्ट कंसिस्टेंसी के साथ में आज आपको मैं ये मटन हांडी की रेसिपी दूँगी। उम्मीद करती हूँ आपको रेसिपी पसंद आएँगी। रेसिपी पसंद आए तो ज़रूर से मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। सबसे पहले मटन हांडी के लिए हम वन के जी मटन ले लेंगे। मटन को जो है तो साफ़ करके वॉश कर लेंगे और वॉश करने के बाद में जो है तो इसे हम साइड में रख देंगे। अब सेकंड स्टेप हमारा गैस ऑन करेंगे, गैस पर एक पैन रखेंगे। 250 ग्राम ऑयल लेंगे, ऑयल को गर्म करके साइड में रख देंगे। थर्ड स्टेप हमारा एक तवा लेंगे, चाहे लोहे का लो चाहे इस तरीके का मिट्टी का लो, उस पर हम कोयले डालेंगे। कोयले को गर्म होने के लिए फुल फ्लेम पर छोड़ देंगे। जब तक ये कोयले गर्म होते हैं तब तक हमारा फोर्थ स्टेप लेंगे, जो आखिरी स्टेप है। तो एक थाली लेंगे, चार से पाँच मीडियम साइज़ के अनियन को एकदम पतला बारीक चॉप करके लेना है। तीन से चार हरी मिर्च लेना है, बीच में से कट के तीन से चार लाल मिर्च लेना है। जो है तो 150 ग्राम दही लेना है। वन टेबल स्पून जो है तो गरम मसाला लेना है। वन टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर लेना है। वन टेबल स्पून धनिया पाउडर लेना है। हाफ़ टी स्पून जो है तो हल्दी पाउडर लेना है। नमक डालेंगे अपने स्वाद के अनुसार। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करना है ताकि जो ये अनियन है तो अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए। ये मसाला जब लगता है अनियन को और नमक के कांटेक्ट में अनियन जब आता है तो ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है और अपना वाटर रिलीज़ करने लगता है। तो बस इसी तरीके की हमें अनियन चाहिए। बहुत ही आपको कम कहा है ना, बहुत ही कम इंग्रीडियंट्स में जो है तो ये हांडी बनकर रेडी होती है। तो देखिए हम इसे मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद में अब इसमें डालेंगे टू टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। तीन से चार जो है तो काली मिर्च लेंगे, यानी ब्लैक पेपर लेंगे या पाँच से छः ले सकते हो। अब इसमें दो तेज पत्ता डालेंगे, फिर से इसे मिक्स करेंगे। अदरक लहसुन इसमें मिक्स करेंगे ताकि अनियन में अदरक लहसुन लग जाए। और देखिए अनियन कितनी ज़्यादा अभी से सॉफ्ट लगने लगी है, एकदम गलावट की तरफ अनियन जो है तो जा चुकी है। अब इसे जो है तो साइड में रखेंगे और यहाँ पर मटन ले लेंगे। तो मटन हमने इस तरीका का लिया है, बिना जो हड्डी का लिया है। आप जो है तो हड्डियों के साथ भी मटन यूज़ कर सकते हो। और इसमें एक फैट का टुकड़ा इस तरह से लेना है ताकि इसमें स्वाद और भी आ जाए। तो हमारा मटन भी परफेक्टली डन है। अब जो इस जिस हांडी में हमें बनाना है वो हांडी वॉश करके लेना है। उसमें डालेंगे हम अपना ऑयल ठंडा किया हुआ और हांडी में इस तरह से फैला देंगे ऑयल को। अब इसमें जो हमने अनियन में मसाले लगा के रखा है ना, वो अनियन लेंगे इस तरह से। अनियन को अच्छी तरह से फैला देंगे। और जिस थाली में हमने मसाला बनाया अनियन थी ना, उसमें आधा कप पानी लेंगे और थाली को वॉश करके इसमें डाल देंगे ताकि खाली थाली के ऊपर का जितना भी मसाला निकल है ये वेस्ट ना जाए और हमारे हांडी में आ जाए। बस इतना ही हमें वाटर डालना है। वाटर ऐसे तो डालने की ज़रूरत नहीं, लेकिन थाली का जो मसाला वेस्ट जाएगा इसलिए हमने थोड़ा सा आधा कप इसमें वाटर डाल दिया। अब इसमें हम मटन डाल देंगे। देखिए कितना शानदार मटन देखने में लग रहा है। अब इसमें जो है तो दो लहसुन लहसुन के गांठे डालेंगे इस तरह से। तो लहसुन के गांठों को वॉश कर लेना है। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से हमें मिक्स करना है ताकि मटन के अंदर सारे मसाले बढ़िया तरीके से मिक्स हो जाए।
और ये बढ़िया तरीके से हमने मिक्स कर लिया है मटन को। अब जो इसके किनारे हैं हांडी के तो अगर आपके हांडी का ढक्कन थोड़ा ढीला होगा तो इसे गूंधा हुआ आटा जो है तो लगाकर इस तरह से ढक्कन ढकना है। और अगर ढक्कन फिट होगा तो फिर लगाने की ज़रूरत नहीं। तो हमारे जो हांडी है उसका ढक्कन एकदम फिट था तो हमने इसके किनारों को कुछ भी नहीं लगाया। बस जो है तो ये कोयले गरम गरम कोयले पर फुल फ्लेम पर हम आधे घंटे के लिए इस हांडी को रख देंगे, ताकि हांडी में अच्छा प्रेशर आ जाए और भाप बन जाए। तो पूरा फुल फ्लेम पर आधे घंटे के लिए हमें इस तरह से हांडी को कोयले पर रख के बनाना है। अब आधे घंटे के बाद में हमें क्या करना है, ये जो कोयले हैं ये हटा लेना है, यानी जो तवा है वो हटा लेना है और हांडी को नीचे ऊपर करके मिक्स करना है ताकि जो है तो ये नीचे से चिपके ना। ऐसे तो नहीं चिपकती, इसका खुद का एक मॉइस्चर होता है, वो बहुत सारा जो है तो मटन रिलीज़ कर देता है, लेकिन एक बार नीचे ऊपर करने से हमें भी सेफ्टी रहती है कि नीचे से जलेगा नहीं। अब आधा घंटे के लिए एकदम स्लो फ्लेम पर इसे छोड़ देना है, बिना खोले, बिल्कुल खोलना नहीं है। तो देखिए एक घंटा हो चुका है, पहले आधा घंटा हमने कोयलों पर पकाया, आधा घंटा हम गैस पर पकाएंगे और ये हमारी परफेक्टली जो है तो खड़े मसाले की हांडी बिल्कुल परफेक्ट तरीके से रेडी है। देखिए कितनी शानदार देखने में लग रही है, बिल्कुल इसकी एग्जैक्ट ग्रेवी एकदम परफेक्ट बनी है, इसकी जो कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है, परफेक्ट जो है तो मटन अच्छी तरह से जो है तो गल चुका है। मैं आपको वीडियो में आगे बताती हूँ कितना सॉफ्ट इसका मटन होकर रेडी हुआ है। ऊपर से हम धनिया पत्ता डालेंगे इसमें। अब गैस का फ्लेम हमें बंद कर देना है क्योंकि इसकी कोई ग्रेवी को हमें पकाना नहीं है या इसमें कुछ भी नहीं करना। अगर आपको थोड़ी पतली ग्रेवी चाहिए यानी रस्से वाली हांडी चाहिए तो आप इसमें थोड़ा सा वाटर डालें और फिर पकाएं, लेकिन अगर आपको इसी तरीके की भुनी भुनी चाहिए तो फिर हमें गैस का फ्लेम बंद कर देना। देखिए हांडी की सबसे अच्छी एक बात होती है कि हांडी बहुत देर तक ये गर्म होती है तो इसके मसाले जो है तो बहुत अच्छी तरह से पकते हैं, तो इसलिए मैं आपको बहुत बार हांडी की रेसिपी देते रहती हूँ और बहुत देर तक ये हांडी गर्म रहती है। तो हम इस तरह से अगर मेहमानों के सामने डायरेक्ट दस्तर पर हांडी सर्व करेंगे तो आपकी तो सही में तारीफ़ ही तारीफ़ होते रहेंगी, इतनी ज़बरदस्त ये हांडी बनकर रेडी होती है। आप सर्विंग डिश में सर्व करें या हांडी डायरेक्ट सर्व कर दें, ये आपकी मर्जी है। देखिए मैं आपको इसका पीस तोड़कर बताती हूँ कितना जूसी और सॉफ्ट बना है। तो I hope guys आपको ये खड़े मसाले की हांडी रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ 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 लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। साइड में जो बेल बटन आता है ना उसको ऑल पर क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाले हर अमेजिंग से वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो वीडियो वॉच करने के लिए शुक्रिया गाइस। तो चलिए फिर हम अपने नेक्स्ट रेसिपी मिलते हैं, तब तक के लिए bye bye, take care and अल्लाह हाफिज़।